देख रहे हैं कि कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने जो स्टेटमेंट दिया उसके बाद से आप क्या कहेंगे?
देखिए, मेरी नज़र में तो आरज़ू ये जी ट्वेंटी को नज़र लगी है। ये मैं जो आ, कुछ लोगों को शायद Bharat की इतनी वो जो चढ़ाइयाँ थी वो पसंद नहीं आई, नज़र लग गई। लेकिन it's not a big deal at all. उसकी वजह ये है, ये जो सारा Bharat में हुआ है इसको डॉक्टर जयशंकर साहब ने इसको कहा है कि this is the vote bank politics. इसको वाकई लग भी इसी तरह है क्योंकि ट्रूडो की पॉपुलैरिटी canada में काफी अरसे से जो है वो वीक है, इन्फ्लेशन आउट ऑफ कंट्रोल है, अनएम्प्लॉयमेंट है। सिर्फ घरों को लोग बेच बेच के, जिस तरह pakistan में प्लाटों की इकानमी है वहां भी घरों की इकानमी चल रही है और बहुत बुरा हालात था canada से। बल्कि इससे पहले भी, इस वाक़े से पहले ये नोट किया जा रहा था कि भारतीय जो हमारे कैनेडियन थे वो canada को छोड़ छोड़ के तो वापस जा रहे थे। ट्रकिंग की बुरी हालत थी इकानमी, क्योंकि मेरा तो साथ नेबरिंग कंट्री है, बहुत दोस्त है, मुझे पता वहां के इकानमी के हालात क्या थे। और Justin trudeau को जो है वो एक तो लिबरल पार्टी से थे, उनको ब्लेम किया जाता था। अब उन्होंने जगमीत सिंह जो एक वहां पे वहां पे एक नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी है या न्यू डेमोक्रेट पार्टी शायद उसका नाम, उसके उनके तकरीबन 25 के लगभग जो एमपी है उनकी सपोर्ट से ही वो पहले भी बने थे और उनकी सपोर्ट की उन्हें जरूरत थी, उस पर उन्होंने उनको उनको खुश करने के लिए ये किया है। लेकिन एक हेड ऑफ स्टेट जो कि canada, एक मैं समझता हूं कि एक बड़ा कंट्री है, उसको बगैर किसी प्रूफ के, बगैर किसी एलिगेशन के अपनी असेंबली के अंदर इतना बड़ा इल्जाम लगा देना, फिर उसके ऊपर इतनी मार्केटिंग करनी, फिर सारी दुनिया को को, कोशिश करना साथ लेकर उसको कन्विंस करने की कोशिश, नाकाम कोशिश। अब मैं उसकी अंदर की कल की जो मैं कुछ एक चैनल पे मैंने कल भी इस पे research करके बोली, और मैं canada को बड़ा क्लोजली वॉच करता हूं। और दूसरा आपको मैंने बताया है कि मैं अपने दिन के आधा दिन तो मैं Bharat में होता हूं, क्योंकि मेरे जो भाई हैं वो सरदार हैं, Bharat से हैं, और सारा दिन फिर हमारे ऑफिस में भी, फोन पे भी सारी बातें, आधा दिन तो मैं practically I live in India. तो उसमें जब ये काफी गर्मा गर्मी चल रही थी तो जो बातें हैं वो पहले तो Justin trudeau साहब ने अमेरिका की सपोर्ट लेने की कोशिश की, यूके को कन्विंस करने की कोशिश की, एक जायंट उनसे स्टेटमेंट लेने की कोशिश की। अमेरिका ने तो बिल्कुल जो मेरा नहीं, उस पर उन्होंने कहा कि आपने आपको इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए थे। यूके ने एक बहुत ही ठंडी स्टेटमेंट दी जिसमें Bharat का नाम तक नहीं था। फिर दूसरा उन्होंने कोशिश की, एक इनका दूसरा ग्रुप है फाइव आई कंट्रीज जो इंटेलिजेंस और टेररिज्म में एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, वहां से स्टेटमेंट लेने की एक नाकाम कोशिश की, उन्होंने भी जवाब दिया। फिर उसके बाद उनकी जो मेलानी जोली है, वो उनकी जो फॉरेन मिनिस्टर है, वो आई हैं यूके।
यू यूएस में आई है यूनाइटेड नेशंस में तो उन्होंने जी सेवन की सपोर्ट लेने की कोशिश की, लेकिन कोई इस किसी ने सपोर्ट नहीं उनको किया क्योंकि और दूसरा एक सबसे बड़ी बात है, लोग अब समझते हैं कि Bharat is a fifth largest economy on the on the planet so उनके साथ किसी चीज का मजाक जो है वो उनको सूट नहीं करेगा बिल्कुल। और यहाँ पे ये बताना चाहूंगा कि इस वक्त Bharat जो है वो canada से दालें ले रहा है और आटा ले रहा है, तो वो बंद कर देंगे, कहीं और से लेंगे, इनकी इकानमी मजीद खराब होगी। इनका एक पेंशन फंड है जो दो बिलियन से ज्यादा है, उसकी इन्वेस्टमेंट इन्होंने Bharat में कर रखी है। महिंद्रा जो ट्रैक्टर बनाते हैं, गाड़ियां बनाते हैं, उनके प्रोजेक्ट में इन्होंने अपने canada के जो पेंशन है उसको दो बिलियन। तो ये सारी चीजें अपने लिए गड्ढे खोद रहे हैं मेरा ख्याल में इस मॉडर्न दौर के अंदर बगैर किसी एलिगेशन, बगैर किसी सॉलिड प्रूफ के। आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस थी फॉरेन अफेयर वालों की, मैंने Bharat में उसने मैंने वो सुनी है, तो उन्होंने बिल्कुल कहा है कि हमें कोई ऐसी एविडेंस नहीं दी गई जिसके ऊपर ये इल्जाम लगाया जाए। लेकिन जो इसमें से निकल रहा है, जो क्राइसिस चल रहे हैं, एक तो ये है दोनों तरफ से डिप्लोमेट्स को निकाल दिया गया है, Bharat ने आज वीजा सैंक्शंस लगा दी हैं, उससे जो Bharat निजात लोग हैं, जो इंडियन ओरिजिन के लोग हैं, उनको तकलीफ होगी वो।
हम्म।
और दूसरा इस वक्त जो सबसे ज्यादा नुकसान है, जो मैं समझता हूँ जिन चीजों को हवा दी जा रही है, वो हिंदू सिख रिलेशनशिप को खराब किया जा रहा है। ये सबसे ज्यादा नुकसान इस चीज को है। और मेरे सेंटिमेंट्स हैं, दोनों तरफ से मेरे सेंटिमेंट्स हैं, मेरे हिंदू भी दोस्त हैं, मेरे सिख भी भाई हैं। तो जो मुझे सबसे ज्यादा तशवीश इस चीज की है कि हिंदू सिख जो है वो रिलेशनशिप आपस में खराब हो रहे हैं। इन कैनेडियंस को तो इतना ज्यादा फिक्र नहीं पड़ेगा क्योंकि ये तो canada में रहते हैं, एयर कंडीशन में रहते हैं, मजे करते हैं। जो लोग सिख Bharat में आबाद है और खासकर कई स्टेटों में है जहां बिल्कुल बहुत थिन माइनॉरिटी है, उनके खिलाफ एक नफरत उभरेगी, मैं समझता हूँ वो ज्यादा इस सबसे जो कुछ भी हुआ है। लेकिन इसमें से अच्छा कुछ भी नहीं निकलेगा मेरे ख्याल में। कल जो एक स्टेटमेंट दी है ट्रूडो साहब ने पिछले टाइम इस वाकये के बाद, तो उसमें लग रहा था उनकी भी हवा निकली हुई थी। उन्होंने भी कहा है कि हम Bharat को जो है वो मेरा ये नहीं था कि उनको प्रोवोक किया जाए, लेकिन प्रोवोक तो अब हो चुका है, चीजें तो अब आपके हाथ से निकल चुकी हैं, अब चीजें तो इस
बिल्कुल। सर pakistan के जो पहले फॉरेन मिनिस्टर थे बिलावल भुट्टो, उन्होंने भी फौरन ही बड़के मारनी शुरू कर दी और इस वक्त जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जो अमेरिका में ही मौजूद हैं, उन्होंने भी स्टेटमेंट Bharat के खिलाफ दे दिया। और आजकल हमारे टीवी पे सुबह शाम यही आ रहा है कि जी Bharat एक्सपोज हो गया।
देखें, यहाँ पे तो जोक पे जोक हो रहे हैं यूनाइटेड नेशंस में। मेरा ख्याल है मैं उन, मेरी ख्वाहिश थी कि उसमें से एक जोक तो ये है कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने फरमाया भाई हम तो Bharat के साथ बातचीत करना चाहते हैं, वो खुद नहीं करते। ये मौके, ये मैंने देखा कि आप आप pakistani लोग बहुत स्मार्ट लोग हो।
आप लोग मौके की मुनासबत के हवाले से फौरन अपना वो जो स्टेटमेंट, अब यूनाइटेड नेशंस में आए तो भाई हम तो Bharat के पीछे पीछे घूम रहे हैं, रिलेशनशिप वही बात करते हैं। आईएमएफ को पैकेज लेना हो तो कहें जी हम तो Bharat से बात करना चाहते हैं। और मेरे भाई बात बात इस तरह तो नहीं हो जाती ना हवा में। बात करने के लिए कुछ स्टेप्स आपने लिए, वो हालात बेहतर करने के लिए सिचुएशन आपने की है। दूसरा सबसे बड़ा मजाक है जो वो किया है, आईएमएफ की जो हेड है वो हमारे काकड़ साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को मिली है और उन्होंने कहा है कि अमीरों से टैक्स लेकर गरीबों की मदद करें। वाह भाई कैसी बात उन्होंने कर दी। ये आ, आपका क्या ख्याल है? हमें नहीं पता ये अमीर लोग कौन है? रूलिंग एलीट है। रूलिंग एलीट से आप लेके दिखाएं। आप आप बिजली के और पेट्रोल के आप जो है रेट बढ़ा देते हैं। कभी आपने कहा है कि पहले करप्शन रोको? कभी आपने कहा है जो अमीर लोग हैं जो चार चार कनाल के घरों में रहते हैं उनका टैक्स बढ़ा दो? कभी कहा है जो महंगी गाड़ियां ना मंगाओ, मेकअप ना मंगाओ, कुत्तों की खुराक, आइसक्रीम, चॉकलेट ना मंगाओ? आपने बस बड़ी पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे दी।
कभी नहीं।
ये जोक था, मैं दो जोक हैं। एक जोक ये है कि भाई हम तो Bharat से रिलेशनशिप ठीक करना चाहते हैं, Bharat हमसे बात नहीं करता, वो नाराज है हमारे साथ। और दूसरा जोक ये है कि भाई अमीरों से टैक्स लेके गरीबों की मदद करें। ये आईएमएफ की स्टेटमेंट है काकड़ साहब। और मजे की बात है, जिस प्राइम मिनिस्टर को वो कह रही है उनके ऊपर खुद नैब का केस है। आपको पता ही है जो नैब के नए केस खुले हैं उसमें हमारे वजीर आजम साहब जो है वो भी जख्मी है, उसमें वो भी इसमें जो है वो उसका केस है, उनका केस है नैब के।
बिल्कुल।
तो भाई आप किन से बातें कर रहे हैं यार? आईएमएफ वाले पता नहीं कि उधर हमारे नवाज शरीफ साहब हैं, वो कहते हैं भाई जी ट्वेंटी हमने करनी थी, चांद पर हमने जाना था। ये कैसा यार, ये जोक्स है क्या है यार, ये क्या कर रहे हैं?
हाँ।
आरजू मुझे तो बहुत ही अजीब सा लग रहा है।
वो कह रहे हैं हमें कॉपी करके Bharat ने अपनी इकोनॉमी ठीक कर ली। ये तो हमारे आइडिया थे सब, जो सारे आइडियाज हमारे थे जो Bharat ने कॉपी कर लिए।
मैं आरजू देखें, अपनी सड़क तो खुद आप सीधी बना नहीं सकते हो भाई। मोटरवे आपने कोरिया से बनवाई है, सी पैक बन रहा है आपका, चाइना बना रहा है। आप लाहौर का ट्रैश आप टर्की के ठेकेदारों को बुला लेते हैं सारी किकबैक्स लेने के लिए। जिस मुल्क में एक सड़क ना बन सकती हो, चांद पे किस तरह जाना, साइकिल पे जाना था आपने चांद पे? पता नहीं ये क्या, ये मजाक पे मजाक है। और कौम ऐसी बेवकूफ है कि वो कहते हैं नहीं जी हमें जिहाद करना है, हमें जिहाद चाहिए, हमें जिहाद, पता नहीं किस जिहाद की बात हो रही है, पता नहीं दुनिया किस डायरेक्शन पे जा रही है। कल इलान मस्क ने कल जो उनका वो जो प्रोजेक्ट उन्होंने दिमाग में कंप्यूटर फिट करने का है, उसको एफडीए ने अप्रूव कर दिया है। यहाँ पे वो दस लोगों पे ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। दुनिया दिमाग में कंप्यूटर लगा रही है, ये पता नहीं किस जिहाद के चक्कर में पड़े हुए हैं और लीडरान है। अब मैं छोटी सी ठीक है आरजू, मैं आपके हालात बताना चाहता हूं आपको।
मेरे प्राइम मिनिस्टर साहब शहबाज स्पीड साहब वजीर आजम साहब pakistan गए, एक दिन रुके, तीन मुलाकातें हुई, फौरन दूसरी फ्लाइट पे वापस लंदन। आपकी जो क्वीन क्वीन ऑफ pakistan है वो भी वो भी आ
जी। हम्म।
और उसके बाद मुझे ये बताएं आप, इस दौर में आप एक दिन के लिए जाते हैं, वजीर आजम साहब गए हैं, जो साबिक वजीर आजम जो शायद हो सकता है मुस्तकबिल में भी दूसरे अगले वजीर आजम हो, एक दिन रुके हैं वहां पे, क्या हुआ है? अब मेरी जो इंटरनल की सारी खबरें मुझे रिपोर्टें आ रही हैं, आपस में फैमिली के झगड़े चल रहे हैं सख्त। भाई वो कहते हैं अगला जो है वो शहनशाह अकबर के तख्त पे मैं बैठूंगा, वो आपस जिस तरह वो मुगल लड़ते थे आपस में, इस तरह ये लड़ रहे हैं।
बिल्कुल।
मुगलों का आपको पता है ना, मुगल भी एक दूसरे की आंखें निकाल लेते थे, भाइयों को मार देते थे, बाप को मार देते थे, वो वही हाल है।
हम्म।
वो खुदा का नाम लो यार, 25 करोड़ लोगों को रोटी नहीं मिल रही खाने को यार, आपके लले तले खत्म नहीं हो रहे। मैं तो वैसे आरजू, मैं यकीन करें कि मैं क्या बताऊं, आप pakistan की बात कर देते हैं, मैं तो करना नहीं चाहता pakistan की बात, कि उसकी वजह है कि मैं जब भी बात करता हूं इमोशनल हो जाता हूं, क्योंकि आपका कोई सामने नजर नहीं आ रहा कि आपका फ्यूचर क्या है। आप 25 करोड़ लोग क्या चाहते हैं, मेरी समझ से बाहर है। अफगानी भी अब आपका मजाक उड़ाते हैं, वो भी कहते हैं करेंसी देखें, अपनी इकानमी देखो, वो अपने कुछ देखो, अंदर के हालात देखो। देखिए कभी उन्होंने भी मजाक उड़ाना था जो मेरे मकसद, जिनके अपने जो खुद अभी मोटरसाइकिलों पे गधों पे फिर रहे हैं भाई, जिनके कंट्री के अंदर सड़क साबित एक सीधी सड़क नहीं उनकी, वो भी मजाक उड़ाते हैं।
सर वो जो आ, दिमाग में कंप्यूटर लगा रहे हैं वो पाकिस्तानियों के ही लगा देते शायद कुछ मतलब कुछ अच्छा ही रिजल्ट आ जाता हमारा भी।
लगेंगे लगेंगे आरजू लगेंगे। वो कैसे लगेंगे मैं बता देता हूँ। वो कहते हैं दिमाग के साथ कंप्यूटर चलेंगे, बैंक डिपॉजिट हो जाएगा। अरे इतने लगाएंगे ये जो बच्चे आपके ये बैठे हैं मुगल शहजादे लंदन पढ़ते हैं, ये दिमाग में लगाएंगे कंप्यूटर, आईएमएफ के डॉलर, सऊदी डॉलर जो है सेकंडों में लंदन लंदन दुबई जाया करेंगे। ये ये आप क्या लगेंगे, लगेंगे ये?
सर अभी भी सर अभी भी जो बैंकिंग सिस्टम pakistan का है और जो आईटी फील्ड में जो लोग काम करते हैं वो इंडियन प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे थे, तो गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया है कि कोई भी इंडियन प्रोडक्ट आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, ना तो बैंकिंग सिस्टम के लिए ना ही आईटी के लिए, क्योंकि इंडिया वाले जो है वो हमारे बैंकिंग सिस्टम को हैक कर सकते हैं। सर हमारे इतने पैसे कहीं ले ना जाएं, इस किस्म की सर यहाँ पे बातें हो रही हैं और कहा जा रहा है जो pakistan में अवेलेबल है वही इस्तेमाल करें, इंडियन प्रोडक्ट्स बिल्कुल यूज ना हो।
<laughs> ठीक है, देखें बस मैं जो अब मेरे ख्याल में तो आपका हर pakistani एक कॉमेडियन शो होना चाहिए उसका अपना, मेरे ख्याल में तो जिस तरह जो हालात आपके चल रहे हैं, मैं, मैं तो कभी हंसी आती है कभी रोना आता है। सुना है आजकल, सुना है नई आजकल आप शुरू कर रहे हैं नई करेंसी का
लेकिन सर जी।
हाँ।
डिजिटल करेंसी शुरू कर करने का प्रोग्राम बनाया। अब कोई नई वारदात करेंगे, मेरा मतलब वहाँ से कुछ और निकालेंगे।
बिल्कुल। हम्म।
ये बच्चा पढ़ गया होगा ना लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से नई स्कीम लेके जाएगा, वो कहेगा डैडी हम अब देखें मिलके अब इस तरह करेंगे, तो फिर उसमें
लेकिन सर अगर सर अगर हम बात करें दोबारा Bharat और canada की, तो सर इस किस्म के क्या हादसे पहले भी देखे हैं आपने कि लोगों को इस तरह से मार दिया जाए, मतलब canada जैसी जगह में, इसलिए कि pakistan में तो हो तो आम सी बात है, लेकिन canada में आपको लगता है कि सिक्योरिटी वगैरह का प्रॉब्लम हो गया, चाहे वो किसी भी माइंडसेट के लोग हों, कुछ भी उनकी सोच हो?
देखें दो चीजें हैं जो मैं आरजू मेरी ऑब्जर्वेशन है, जो कल हम सारा दिन दो दिन से मुसलसल बातें कर रहे हैं ऑफिस में और दोस्त सारे जो भारतीय भी और सारे हम बैठ के बातें कर रहे थे, Bharat canada के अंदर लॉ एंड ऑर्डर के हालात भी सख्त खराब है और जो लिबरल दुनिया है वो ना सिर्फ canada अमेरिका के अंदर भी वो डिफंडिंग पुलिस, पुलिस के खिलाफ एक मूवमेंट शुरू कर रखी है उन्होंने।
क्या? हम्म। हम्म। हम्म।
उसके उसके रिजल्ट में क्या होता है कि पुलिस डीमोरलाइज हो जाती है, वो एक्शन नहीं लेती। गैंग वार इस वक्त canada में कुछ सूबों में, खासकर वैंकूवर एरिया में पीक पे जाए, पंजाबियों के गैंग हैं और दे, आपने देखा ये सिद्धू मूसे वाले को किस तरह उनका मर्डर हुआ है गैंग्स के जरिए जिस तरह, और उसके ताने बाने मिलते थे canada में। कल मुझे बात एक बहुत अच्छी लगी, मैं जो हमारे मेरे जो भाई हैं बहुत अच्छे जसदीप सिंह, उन्होंने कल सिख्स ऑफ अमेरिका उनकी ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने कल हडसन इंस्टीट्यूट में भी बोले और उसके बाद वो Bharat के कई चैनल्स पर भी वो बोले। उनके उन्होंने एक बात बहुत अच्छी की, उन्होंने कहा भी जब वो निज्जर साहब जो कि मर्डर हुए थे दो साल पहले, उनको भारतीय गवर्नमेंट ने टेररिस्ट करार दिया, उस वक्त canada ने एक्शन क्यों नहीं लिया? उस वक्त अगर एक्शन लिया होता, इन्वेस्टिगेट किया होता, तो आज वो जिंदा होते, आज वो जिंदा होते। तो और अभी तक तीन महीने हो चुके हैं उनके कत्ल को, एक अरेस्ट सिंगल नहीं हुई। अगर इनको नजर आते थे, Justin trudeau को ताने बाने नजर आ रहे हैं एजेंसियों के, इंडियन एजेंसीज के, तो अरेस्ट कर लेते ना, कुछ अरेस्ट करें भी सही ना, कुछ दिखाएं कौम को। अब इस वक्त पूरी दुनिया उनसे पूछ रही है, दिखाओ कुछ, आपके पास कौन सा एविडेंस है, दिखाओ, सामने रखो। इसमें एक चीज नजर आती है जो मैं उसको खुद अपनी आंखों से ऑब्जर्व कर चुका हूं, जिस तरीके से यहां पे इस वक्त अमेरिका के अंदर एक लिबरल लिबरल गवर्नमेंट है, प्रोग्रेसिव जिसको कोई कहता है, कोई डेमोक्रेट कहता है, उनका लॉ एंड ऑर्डर के बारे में, पुलिस के बारे में बड़ा सख्त रवैया है। और इसी तरह के सेंटीमेंट जो है वो canada में है, क्योंकि canada भी एक सोशलिस्ट कंट्री है, मरवाना लीगल है वहां पे, गांजा लीगल कर दिया, कुछ स्टेटों में तो उन्होंने हर ड्रग को लीगल कर दिया। तो वो इस तरह के एक्सपेरिमेंट करते हैं डिफेंडिंग पुलिस, और पुलिस कंप्लीटली canada के अंदर डीमोरलाइज्ड। लोग पुलिस को बुलाते हैं, पुलिस आती नहीं छोटे मोटे क्राइम में, ये canada के हालात है, ये मुझसे नहीं पूछ के देख लें canada के किसी भी कैनेडियन इंसान से। तो वो जब आपके अपने लॉ एंड ऑर्डर के हालात खराब हों तो आप दूसरे लोगों को, दूसरे कंट्रीज को, दूसरे लोगों की एजेंसियों को उनको ब्लेम करेंगे। लेकिन मैंने आपको जिस तरह बताया, इस पॉलिटिकल इस पॉलिटिकल उनका था ऑब्जेक्टिव इसके पीछे।
और वो उन्होंने किया है, लेकिन ये कि मैं समझता हूँ गलत किया, इन्वेस्टिगेट करना चाहिए था। हर कंट्री आज उनको यही कह रहा है कि आपको इन्वेस्टिगेट करके किसी रिजल्ट पे पहुंचना चाहिए था। अब तो मैं समझता हूँ, बल्कि उनके अपने जो इस वक्त अपोजिशन लीडर हैं, पेरिये उनका नाम है, उन्होंने भी जो है कहा है कि you have to come clean out of it now. और वो जसदीप खासकर उन्होंने उनकी बड़ी स्टेटमेंट जो वायरल हुई है, उन्होंने कहा Justin Trudeau is digging hole for himself. तो वाकई Justin Trudeau is in a deep waters now. मेरे ख्याल में अगर वो uh, इसमें his political career is over over according to my opinion if you मुझसे पूछे तो।
लेकिन सर दोनों कंट्रीज ने अपनी अपनी जगह पे जो उनके ऑफिसर्स थे एम्बेसीज के, उनको निकाला है, वीजा ऑफिस अलग बंद हुआ है, टेंशन बहुत ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इस पे अमेरिका की तरफ से या व्हाइट हाउस की तरफ से भी तो स्टेटमेंट आया है।
देखें, इस वक्त लोगों को तकलीफ, सात लाख भारतीय इस वक्त कैनेडियन वीजे का पहले इंतजार कर रहे थे, student visa, family visa, business visa, वो तो पहले इंतजार कर रहे थे, उनके लिए दुश्वारियां बन गई। दूसरा जो लोग मुसलसल जो आना चाहते हैं वो बेचारे स्टक हो गए canada के अंदर। और दूसरा bharat ने अपना रिजर्वेशंस दिए हैं कि हमारे डिप्लोमेटिक मिशन जो है canada के अंदर वो सेफ नहीं है। और वाकई उसकी वजह यह है कि वहां पे कुछ एलिमेंट्स जो थे उन्होंने भारतीय डिप्लोमेट्स के ऊपर बाउंटीज लगा रखी, उनके सर की कीमत लगा रखी थी और इधर उधर इस तरह की बातें करते थे। वो वो अपनी जगह ठीक है, कौन इतना बड़ा रिस्क लेगा भाई जहां लोगों को थ्रेट करे। बल्कि कल तो एक सिख रहनुमा है, उसने कहा खास करके हिंदुओं को लीव canada. मैं समझता हूँ ज्यादती और लोग इन, इसके पीछे
पुन्नू सर, पुन्नू नाम है आई थिंक उसका।
उनका नाम है जी, उन्होंने कल एक स्टेटमेंटें दी, इस तरह गलत बात है, ये नहीं सोचते कि उनके इस तरह के अमल से पूरी सिख कम्युनिटी के ऊपर क्या असर पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
और लोग इस वक्त अगर देखा जाए तो सारी दुनिया they are moving forward. आप आप अगर को आपके मसले मसाइल हैं, मूवमेंट हैं, तो आप डिप्लोमेटिकली पॉलिटिकली उसका हल ढूंढें बजाय वायलेंस के। मैं समझता हूँ violence is not an answer to anything.
Sir travelling advisory भी जो है इशू की गई है दोनों कंट्रीज की तरफ से।
वो तो टिट फॉर टैट है, लेकिन जो bharat की तरफ से बड़ी स्ट्रॉन्ग ट्रैवल एडवाइजरी है, जो canada है वो तो उन्होंने अल्टीमेटली उसका जवाब दिया है, उनकी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन Canada is on a back foot right now if you personally ask me. मेरे ख्याल में डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी चीजें कहीं उनके हाथ से निकल चुकी हैं काफी हद तक। उसमें मैंने देखा है कि प्रेशर भी है, बल्कि आप इंटरनेशनल कम्युनिटी का ball is on their court के you have to prove something, you have to give some kind of proof. ये allegations he said she said के ऊपर आपने इतना बड़ा इल्जाम जो लगाया है वो मेरे ख्याल में उनको उसका हल निकालना पड़ेगा, मेरे ख्याल में निकालना होगा। इसके बगैर मैंने जिस तरह कहा है, मेरी नजर के अंदर Justin Trudeau is over, मेरे ख्याल में उनका पॉलिटिकल कैरियर जो है वो ओवर है। उनके वालिद साहब भी प्राइम मिनिस्टर थे, अब तो लोग उनकी भी स्टोरियां निकाल के बातें कर रहे हैं कि लाइक फादर लाइक सन। उन्होंने भी एक उन्नीस सौ पचासी के किसी हाई किसी त्यारे की बॉम्बिंग के अंदर कोई इन्वॉल्व थे, परमार उनका नाम था, तो उनको इंडियन गवर्नमेंट ने मांगा था कि हमें दिया जाए वापस, तो अकॉर्डिंग टू द कॉमनवेल्थ, क्योंकि भारत और कनाडा दोनों कॉमनवेल्थ का हिस्सा है, लेकिन उन्होंने उसमें कोई लीगल चीज ढूंढ के तो उसको भी एक्सट्राडाइट नहीं किया था। अब तो फिर लोग बातें वो भी कर रहे हैं कि लाइक फादर लाइक सन, लेकिन मेरे ख्याल में इस वक्त canada Bharat relationship they are at the worst point of their diplomatic history. जिस तरह मैंने आपको कहा है कि जी ट्वेंटी, ये कई लोग तो ये भी कह रहे हैं कि जी ट्वेंटी की कामयाबी के बाद this is this is a conspiracy, लेकिन ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज देखें, आने वाला ये वक्त ही बताएगा कि what was the other motive beyond the political. Political तो नजर आ रहा है कि जगमीत uh, जो है canada के अंदर उनको उनकी सपोर्ट हासिल करने के लिए Justin Trudeau has took this move.
हम्म। लेकिन सर जो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर वो ये भी कह रहे हैं कि जब वो जी ट्वेंटी में गए थे तो उन्होंने वहां पर भी जो है भारतीय प्राइम मिनिस्टर से बात की थी। लेकिन वही जैसे आप कह रहे हैं कि इनकी सिर्फ जी ट्वेंटी की बात नहीं है, और भी कई जगह पे जो मून मिशन था और काफी चीजें ऐसी भारत के सामने आ रही हैं जिसमें काफी वो सक्सेसफुल रहे। हो सकता है ये सारी चीजें मिलकर कुछ जो है वो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर उसकी वजह से कुछ घबरा गए या परेशान हो गए जो इस किस्म की एलिगेशंस लगा रहे हैं, और प्रूफ भी नहीं है उनके पास।
लेकिन देखें ना, अगर उन्होंने जाके जी ट्वेंटी में बात करने की कोशिश की है, नहीं थी तो पब्लिक जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते वहां।
हम्म।
अगर मोदी साहब बात नहीं कर रहे थे कि तो किसी और से बात करते, भाई ये देखें ये क्या हो रहा है हमारे साथ, अगर इस तरह की बात थी। और दूसरा ये नजर आ रहा है ऑब्वियस कि उनका उनको गुस्सा था कि canada का ट्रिप उनका ठीक नहीं रहा, और जिस तरीके से आपने देखा ह्यूमिलिएशन थी कि जहाज खराब हो गया, फिर वापस आने के हालात खराब थे, तो अब लोग ये भी कहते हैं कि गुस्से में आके रिटेलिएट किया उन्होंने। फिर दो दो चार फिर लोगों ने तो डॉट्स को कनेक्ट करना होता है। लेकिन देखें उसमें अगर आप मोदी से मोदी साहब से अगर बात कर रहे थे, नहीं हो रही थी, तो कोई और चैनल अडॉप्ट करते आप, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चले जाते, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेते अगर आपके पास प्रूफ थे, लोगों के सामने रख देते चीजें। लेकिन आप नहीं
सर अब इसमें से सर अब इसमें से निकलेंगे कैसे, ये मैं लास्ट में पूछना चाहूंगी, अब इसमें से निकल, निकल पाने का कोई रास्ता?
मुझ मुश्किल है ना, आप कहां से निकलेंगे? इनका political career is over now, मैं बता रहा हूँ इतना इंटरनेशनल प्रेशर इतना है कि he won't be able to sustain. या तो प्रूफ देंगे कि दुनिया को बताएंगे ये क्या, देखिए प्रूफ होते तो तीन महीने तो मर्डर के हो चुके, एक भी अरेस्ट अभी नहीं है, एक भी अरेस्ट नहीं है।
हम्म।
और मैंने आपको बता दिया लॉ एंड ऑर्डर के हालात canada के अंदर बहुत खराब है, तो प्रूफ कहां से देंगे अपनी एजेंसियों को? इनके पास प्रूफ होते तो रख देते, वो प्रूफ होते तो निकाल के रखते दुनिया के सामने, लेकिन है ही नहीं। अब प्रेशर के ऊपर प्रेशर आएंगे, अगले इलेक्शन में फारिग हो जाएंगे, बस यही है और क्या। तो पीपल, और उसमें नुकसान किसका है? वो सिख कम्युनिटी का नुकसान है, वो उनको उनको फेस करना होगा सारे
बिल्कुल। और सर जो हिंदू कम्युनिटी है वो भी क्या आप डर डर के रहेगी canada में?
ज्यादती। लेकिन लेकिन मैं वैसे मैंने पर्सनली मैं बताऊं आरज़ू, ऐसी बात भी नहीं है कि हिंदू दे आर सेफ, इसमें कोई शक नहीं है। सारे सिख कम्युनिटी भी, मैं, मैंने मैंने देखा, मैं तो बहुत से हर वक्त सिखों के साथ रहता हूँ, हिंदुओं के साथ रहता हूँ।
हम्म।
सिख जो पढ़े लिखे खानदानी सिख हैं वो आगे आ रहे हैं, स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि हम अप, अपने हिंदू भाइयों को प्रोटेक्ट करेंगे, हम उनके साथ हैं और वाकई हम सारे साथ हैं, ना सिर्फ हिंदू सिख है, मुसलमान सारे उनके साथ हैं, ऐसी कोई बात नहीं।
हम्म।
हम आप जाके कभी टोरंटो या कहीं भी देखें, they are live like they one community. ऐसी बात नहीं है कि उनको कोई थ्रेट होगी।
बिल्कुल।
दर हकीकत कुछ लोग, there are certain percentage of people in every community, they are born trouble maker. वो किसी न किसी चीज के ऊपर उन्होंने इशू बनाने होते हैं कम्युनिटी के अंदर। This is this is a natural phenomenon. लेकिन ये कि अगर मुझसे पूछा जाए तो Hindus they are safe in Canada और uh, ऐसी कोई बात नहीं है ना यहाँ भी और वहां भी कोई ऐसी बात। They are living in India since centuries, they are living together. तो आज कौन सी बात है कि इस चीज पे उन्होंने रिटेलिएट करना है? कोई रिटेलिएट नहीं करेगा, बल्कि ये चीज इन दोनों कम्युनिटीज को, तीनों कम्युनिटी को मजीद करीब एक दूसरे के लेके जाएगी। जब आप क्राइसिस में होते हैं।